जय हिंद दोस्तों, science NCERT सीरीज़ में हमने पिछले वीडियो में क्लास सेवेंथ के चैप्टर टू को समझ लिया था, जो कि Nutrition in animals था। ठीक है, तो इसके थ्योरी को तो हमने समझ लिया। तो चलिए इस वीडियो में हम एक क्विक सी प्रैक्टिस करते हैं और चेक कर लेते हैं कि थ्योरी हमें समझ आई कि नहीं आई। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, बाइल इज़ प्रोड्यूस्ड इन, जो बाइल जूसेस होते हैं वो कहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं? ठीक है, तो गॉल ब्लैडर में, ब्लड में, लिवर में या स्प्लीन में? तो देखो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जो बाइल जूसेस हैं लीवर में प्रोड्यूस होते हैं, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the false feet of amoeba are used for, जो Ameaba के फॉल्स फीट होते हैं वो किस चीज़ में मदद करते हैं उनको? ए मूवमेंट ओनली, या फिर B capture of food only, या फिर C capture of food and movement, या फिर D exchange of gases only. तो देखो जो आप इनके फॉल्स फीट होते हैं वो इनको फूड को कैप्चर करने में भी और इनके मूवमेंट में भी हेल्प करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the finger like outgrowth of amoeba helps to ingest food, however the finger like outgrowth of human intestine helps to, तो हमारे बॉडी में जो हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन होता है उसमें छोटे-छोटे आउटग्रोथ होते हैं, वो हमारे किस काम में आते हैं या Digestion का कौन सा प्रोसेस कंप्लीट करते हैं, तो ये बताना है। तो पहला ऑप्शन है digest the fatty food substance, या फिर मेक द फूड सॉल्यूबल, या फिर एब्जॉर्ब द डाइजेस्टेड फूड, या फिर एब्जॉर्ब द अनडाइजेस्टेड फूड। तो देखो हमारा जो स्मॉल इंटेस्टाइन खाना को पचा देता है वो हमारी बॉडी में लगना चाहिए, तो वो एब्जॉर्ब होता है इन्हीं आउटग्रोथ से, ठीक है, जो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में होते हैं। इनको क्या बोला जाता है, विल्ली बोला जाता है, है ना। हमने इसको थ्योरी में समझा था। तो असल में इनका काम क्या होता है, जो डाइजेस्टेड फूड, फूड होते हैं उनको एब्जॉर्ब करता है, ठीक। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट समझते हैं, which is not digested by human, ये इनमें से कौन सा ह्यूमन डाइजेस्ट नहीं कर सकता, इंसानों द्वारा डाइजेस्ट नहीं किया जा सकता। प्रोटीन है, फैट्स है, ग्लूकोज है या सेल्यूलोज है। तो देखो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी सेल्यूलोज। सेल्यूलोज कहाँ पे होता है, जो घास होता है या फिर जो पत्ते होते हैं उनमें सेल्यूलोज पाया जाता है, ठीक है, जो कि सिर्फ गाय भैंस ऐसे टाइप के जानवर जो Ruminants होते हैं एक्चुअल में वही लोग पचा सकते हैं, ह्यूमन बींग नहीं पचा सकता। ओके, नेक्स्ट समझते हैं, how many premolar teeth found in mouth, हमारे दांतों में प्रीमोलर दांत कितने होते हैं, दो होते हैं, चार होते हैं, छः होते हैं या आठ होते हैं। तो देखो यहाँ क्वेश्चन थोड़ा सा ये होना चाहिए था कि पेयर्स को बताना था, पेयर्स ऑफ प्रीमोलर टिथ, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, चार पेयर होते हैं, दो ऊपर और दो नीचे होता है, ठीक है।
टोटल अगर नंबर में पूछा जाए तो ये एट हो जाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Given below from one to fourth are some food items. कुछ फूड आइटम्स दिए गए हैं। Boiled and mashed potato, glucose solution, a slice of bread, mustard oil. Which of the above will give blue black colour when tested with iodine? तो आयोडीन के साथ अगर टेस्ट किया जाएगा इनका तो ब्लू ब्लैक कलर किस में दिखेगा? तो देखो हमने ये समझा था आयोडीन वाले टेस्ट किस में किया जाते हैं, जिसमें कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होता है, है ना। तो देखो इनमें से किन में कार्बोहाइड्रेट है, तो आपका boiled and mashed potato, potato में कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होता है और ब्रेड में कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होता है। तो इन्हीं दो में अगर आयोडीन सोल्यूशन डाला जाएगा तो ये ब्लू और ब्लैक कलर शो करेगा। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा, फर्स्ट और थर्ड। फर्स्ट और थर्ड आपका बी में है तो बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following pair of teeth differ in structure but are similar in function? तो देखो हमारे जो टिथ होते हैं वो अलग-अलग शेप के होते हैं, लेकिन ऐसे कुछ पेयर्स होते हैं जिनका एक ही काम होता है, मतलब उनका फंक्शन एक ही होता है, तो वो पेयर बताना है। Canines and incisor, molar and premolars, incisors and molars या प्रीमोलर्स एंड केनाइंस। तो देखो हमारा जो मोलर और प्रीमोलर होता है उनके शेप्स अलग होते हैं, बट काम उनका होता है खाने को चबाना, ठीक है, अच्छे से ग्राइंड करना, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। नेक्स्ट समझते हैं, which of the following set is the correct combination of organs that do not carry out any digestive function. तो देखो हमने Digestion वाले में पढ़ा था कि डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स जो होते हैं वो Digestion में भाग लेते हैं, हेल्प करते हैं फूड को डाइजेस्ट करने में, ठीक है। लेकिन ऐसे ऑर्गन्स होते हैं जो कि हैं बट एक्चुअल में कोई वो ना जूस रिलीज़ कर रहे हैं, ना कोई डाइजेस्टिव जूस रिलीज़ कर रहे हैं, ना ही किसी Components of food को सिंपलर सबस्टेंस में चेंज कर रहे हैं, तो उनका मेनली कोई फंक्शन नहीं होता वहाँ पे। तो वही आपको ऑर्गन्स का नाम बताना है। तो देखो पहला ऑप्शन दिया है ऑसोफेगस लार्ज इंटेस्टाइन रेक्टम, दूसरा है बक्कल कैविटी ऑसोफेगस रेक्टम, तीसरा आ जाता है buccal cavity oesophagus large intestine, फिर चौथा आ जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन और रेक्टम। तो देखो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, A oesophagus large intestine rectum. अब देखो कैसे होता है, तो ऑसोफेगस मतलब क्या हो गया, फूड पाइप। देखो यहाँ पे खाना आपका पचता नहीं है, मेनली बस क्या होता है, मुंह में आपने डाला, जहाँ पे सलाइवा प्रेजेंट होता है उसने स्टार्च को तोड़ा शुगर में, वहाँ पे एक काम हुआ Digestion वाला। बट उसके बाद क्या होता है, ऑसोफेगस में जाता है, यहाँ से भोजन सीधे सरक कर जाता है, यहाँ पे खाने पर कोई क्रिया नहीं हो रही है, ठीक है ना, कोई काम नहीं हो रहा है। तो ये एक हो गया जो कि डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं करता, ठीक। फिर आ जाता है लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन भी एक जो आपका अनडाइजेस्टेड फूड है क्योंकि फूड तो सारा आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में डाइजेस्ट हो चुका है। जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन से होते हुए बॉडी के बाहर चला जाता है, तो यहाँ पे भी इसका कोई काम नहीं होता है फूड को पचाने में। फिर रेक्टम का, ये तो भाई बॉडी के बाहर करता ही है, तो जो भी आपका अनडाइजेस्टेड सेमी सॉलिड सबस्टेंस होते हैं ये यहाँ पर होते हैं, फिर एनएस के थ्रू हमारे बॉडी से बाहर जाते हैं। ठीक है, तो ये तीन का मेनली कोई डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं होता है, तो ए आपका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which is the largest gland in the human body. हमारे ह्यूमन बॉडी में कौन सा लार्जेस्ट ग्लैंड होता है? पैनक्रियाज, लार्ज इंटेस्टाइन, स्टोमक या फिर लिवर। तो लार्जेस्ट, लार्जेस्ट जो आपका ग्लैंड होता है वो है डी लिवर। ठीक है, नेक्स्ट समझते हैं, the acid present in the stomach, जो हमारे स्टमक में एसिड होता है उसका क्या काम होता है? Kills the harmful bacteria that may enter along with the food, या फिर protects the stomach lining from harmful substances, या फिर digest starch into simpler sugars, या फिर मेक द मीडियम अल्कलाइन। तो देखो इन एसिड का काम होता है बैक्टीरिया को किल करना जो हमारे फूड के साथ हमारे पेट में जाते हैं। ठीक है, तो ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, how many types of taste buds found in our tongue. हमारे टंग में कितने तरह के टेस्ट बड्स होते हैं, ठीक है, जिससे कि हमें अलग-अलग टाइप का स्वाद आता है। तो देखो टू होते हैं, फोर होते हैं, सिक्स होते हैं या एट होते हैं। तो थ्योरी में हमने इसे भी समझा था। तो टोटल कितने होते हैं, फोर होते हैं। बी आपका जो हो जाएगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखो आपके यहाँ पे एक क्विक सी प्रैक्टिस हो जाती है कंप्लीट। आपने थ्योरी को अगर समझा होगा अच्छे से तो आपने ये सारे क्वेश्चंस बहुत ही आसानी से कर लिए होंगे। ठीक है, अगर नहीं कर पाए हो तो एक बार देख लो वीडियो को, आप आसानी से कर लोगे। ठीक, ऐसे ही ये सीरीज़ कंटिन्यू रहेगी, अगला आपका थर्ड चैप्टर आ जाएगा। साथ ही साथ आपकी ज्योग्राफी की भी सीरीज़ चल रही है तो आप लोग उसको भी देखते रहो, वहाँ पे भी इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर की जा रही हैं। ठीक है, और वहाँ पे भी आपके प्रैक्टिस सेट्स लगते रहते हैं। ओके, अगर वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.